नमस्ते, मैं रे खामिश्टा अपने किचन में आपका स्वागत करती हूँ इस लॉपडाउन में मैं बनाऊंगी दही की बहुत ही चटपटी सबजी अगर हमारी रेस्पी पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें पहले मैं इपनी सामगरी बताती हूँ मैंने आधा किलो आलू उवाल करके इसे मीडियम में मैंने काट लिया है और 200 ग्राम दही ली हूँ इसे अच्छे से फेट ली हूँ दो प्याजबारी किस काट लिया है एक हरी में चली हूँ कड़ी पत्ता अद्रक लेसुन मैंने दरदरा करके ले लिया है चार-पांच करी लेसुन एक इंच द्रक का टुकड़ा थोड़ा सा धनिया मिर जाए तो लॉकडान में डाली है नहीं तो ज़रूरी नहीं है हमारे पास था तो मैंने रग ले लिया है कि अवर बनाने के लिए मैं सरसो के तेल में सबजी बहुत अच्छी होती है सरसो के तेल में बनाऊगे अब जो सबजी खाते है इस तेल में बनाइए तो चड़िए बनाना स्टाट करते हैं इसमें मैं डालूँगी दो सकीन चम मच तेल, अन्दास से ही मैं डाल दूँगी, तेल जैसे ही गरम होगा, मैं डालूँगी इसमें जीरा, गैस हमारा फास्ट है भी, जीरा जलना नहीं चाहिए, थोड़ा सा जीरा हमारा जैसे ही गरम होगा, जीरा हमारा हो गया है अब मैं इसमें डालूंगे अधरक लेसुन पहले ही डाल देने का लेसुन फोड़ा पक जाता है तो उसका शुफू बहुत अच्छी आती है अब मैं डालूंगे इसमें प्याज बारिती से प्याज काट लेने का ज्यादा बढ़ा-बढ़ा महिम में बहुत खोपी आती है थोड़ा-खोड़ा प्याज हमारा गुल्डफन होने लगा है अब मैं इसमें डालूंगे अधरी पत्ता और ये घृमीश अखाई ढाला है कि आज हमारा पग गया है अब मैं डालूंगी इसमें पहले मसाला तो दो चम्मच मैं डालूंगी मसाला एक चम्मच हल्दी अधा धा चम्मच मैंने दो बार डाला है तो चम्मच लाल मीच पाउडर प्लाश मीच पाउडर से कलर भी अच्छा आता है स्वाद भी बहुत अच्छा आता है इसलिए मैंने हरी मेच अख्खा ही डाला है जिसे पसंद हो और अलग से लेकर के खा सकता है ज्यादा तीखा पसंद हो कि इसी के साथ मैं डालूंगी आलू मीडियम आखिर भून लेना है दो मीडियम है अब मैं इसे दो मीडियम के लिए ढखोंगी ताकि अच्छे से आलो में मसाला पक जाए देखूंगी हम दो मिनट बाद अच्छी सुस्गू आ रही है अब इसी कुसाथ मैं डालूंगी मसाला पक गया है हमारा अब मैं डालूंगी दही दही को फेट लेखी मैं थोड़ा साइच में डालूंगी पानी दही वाले कटोरी से एक कटोरी में पानी डालूंगी अब इसे मैं उबलने दूंगी जब सबजी उबल जाएगी फिर मैं बाद में इसमें नमक डालूंगी दही सबजी डालने के बाद तुरंट नमक नहीं डालनेगा नहीं तो दही फड़ जाती है इसे मैं ढख दूंगी जैसको करनी फास्ट उबलने के लिए सबजी हमारी पक रही है, देखूंगी मैं, पांच मिनट हो गया सबजी पकते हुए, सबजी अच्छे से पक गई है, और अब मैं डालूँगे इसमें नमक, दो चम्मच मैंने नमक डाला है अंदाज से, और इसी के साथ मैं डालूँगे धनिया की पती, अब गैस बंद करके, अब मैं इसे सब करूंगे, बहुत अच्छी सबजी होती है, दही की, सब कर लिया मैंने, दही अलूँगी सब की, बहुत ही तेश्टी चटपटी बनी है, आप भी बनाईए, इस लॉप डाउन में खाईए, अपना अनभव हमारे साथ सेर कीजिए, पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए, इसे रोटी, पूरी, पराठा, चावल सब के साथ अच्छा लगता है, मैंने गर्मा गर्म रोटी के साथ सर्फ किया है, जल लटूंगी, किसी नए रेसिपी के साथ, थेंक्यू